Hello everyone, welcome to my channel से अभी विथ ASHOK. तो फ्रेंड्स, BANK PROMOTION CLASSES में ये हमारी आठवीं क्लास है और इसमें हमने जो टॉपिक लिया हुआ है वो है PPF। PPF का फुल फॉर्म होता है फ्रेंड्स PUBLIC PROVIDENT FUND, ठीक है। तो फुल फॉर्म भी पूछा जाता है फ्रेंड्स, PPF का फुल फॉर्म होता है PUBLIC PROVIDENT FUND। अब, अ, PPF अकाउंट में ओपन कौन कर सकता है? एक्चुअली ये बेसिकली यूज किस लिए किया जाता है, एट्टी सी के तहत जो है आपको टैक्स एग्जिम्शन मिलती है। इसमें जो भी पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं, जो भी आपको वापस पैसा मिलता है, जो भी इंटरेस्ट मिलता है, वो सारा टैक्स फ्री होता है, इसलिए ये काफ़ी पॉपुलर स्कीम है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन प्रमोशन के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो कौन ओपन कर सकता है PPF अकाउंट, कौन ओपन कर सकता है? तो कोई भी जो है रेजिडेंट इंडियन जो है, अ, इस खाते को खोल सकता है, ठीक है। तो PPF का फुल फॉर्म हो गया PUBLIC PROVIDENT FUND। कौन खोल सकता है? रेजिडेंट इंडी-, अ, इंडियन जो है इसे खोल सकता है। अब an individual can open only one account. ध्यान दीजिएगा कि एक आदमी केवल एक अकाउंट खोल सकता है and additional account on behalf of each minor. और जितने भी उसके, अ, माइनर, अ, जैसे मान लीजिए आप हैं और आपके दो बच्चे हैं, तो दोनों बच्चों के लिए भी आप जो है एक PPF अकाउंट, एक एक PPF अकाउंट खोल सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने लिए खोलना चाहें तो सिर्फ एक ही PPF अकाउंट खोला जा सकता है। ध्यान रखेंगे कि एक आदमी सिर्फ एक PPF अकाउंट खोल सकता है। अपने बच्चों के लिए ईच माइनर के लिए भी एक एक PPF अकाउंट खोला जा सकता है, लेकिन पर्टिकुलर एक पर्सन के लिए सिर्फ एक ही PPF अकाउंट हो, होता है। सवाल ये है कि क्या जॉइंट अकाउंट अलाउ है? मैं चाहता हूँ कि मैं और मेरी वाइफ दोनों मिल करके एक साथ में जॉइंट अकाउंट PPF अकाउंट खोल दें, तो ये पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। टाइम पीरियड कितना होता है अकाउंट का फ्रेंड्स? इसमें जो, अ, एक तरीके से कहेंगे ये पंद्रह साल के लिए होता है। जो भी पैसा आप इसमें, अ, इन्वेस्ट करेंगे PPF अकाउंट में, डिपॉजिट करेंगे, वो पंद्रह साल बाद ही आपको वापस मिलता है। ध्यान देंगे कितने साल बाद मिलेगा आपको, पंद्रह साल बाद ही मिलता है। बाद में पाँच साल बाद आपको विड्रॉल अलाउ करते हैं, लेकिन फिलहाल पूरा का पूरा पैसा आपको पंद्रह साल बाद ही मिलता है। अब अगला सवाल ये पूछा जाता है फ्रेंड्स कि मिनिमम कितने रुपए डिपॉजिट किए जा सकते हैं PPF में। यदि मैं चाहता हूँ कि PPF में पैसा डालना है PPF के अकाउंट में, तो मिनिमम कितने रुपए डालने होंगे फ्रेंड्स? पचास, अ, सॉरी, पाँच सौ रुपये जो है मिनिमम, अ, इन्वेस्ट किया जा सकता है। उसके बाद में पाँच रुपये के मल्टीपल में <clears throat> पहले आप जो है, अ, पाँच सौ रुपये जमा कर देंगे और फिर पाँच रुपये के मल्टीपल। तो जैसे मान लीजिए कि, अ, क्या मैं छः सौ पाँच रुपये जमा कर सकता हूँ? तो बिल्कुल ये पाँच रुपये के मल्टीपल में है तो जमा किया सकता है। सवाल यह है कि क्या चार सौ पचपन रुपये जमा कर सकते हैं? तो नहीं जमा कर सकते, मिनिमम आपको पाँच सौ रुपये जमा किया जाना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने इतनी सारी बातें यहाँ पर जानी। अ, PPF का फुल फॉर्म क्या होता है फ्रेंड्स? PUBLIC PROVIDENT FUND होता है। कौन खोल सकता है? कोई भी रेजिडेंट इंडी-, इंडियन जो है खोल सकता है, मतलब भारत का निवासी होना चाहिए वो खोल सकता है। एक आदमी सिर्फ एक ही अकाउंट खोल सकता है और हर एक माइनर, अ, माइनर के लिए भी एडिशनल अकाउंट खोला जा सकता है। क्या जॉइंट अकाउंट अलाउड है PPF में? तो नहीं अलाउ है, हस्बैंड वाइफ साथ में मिलकर के जॉइंट अकाउंट नहीं खोल सकते हैं।
इस अकाउंट का टाइम पीरियड कितना होता है फ्रेंड? तो इसकी जो मेच्योरिटी होती है वो पंद्रह साल बाद ही होती है, पंद्रह साल होती है। मिनिमम कितने रुपए डिपॉजिट किए सकते हैं? तो फ्रेंड्स मिनिमम पाँच सौ रुपये डिपॉजिट किए सकते हैं। और पाँच सौ रुपये एक बार आपने जमा कर दिए, उसके बाद में इससे ज़्यादा अगर जमा करना है तो पाँच रुपये के मल्टीपल में जमा होता है। यानी अगर हम ये कहें कि पाँच सौ दो रुपये तो नहीं जमा होगा, अगर हम कहें कि जो है पाँच सौ सात रुपये तो नहीं जमा होगा, लेकिन पाँच सौ दस रुपये, पाँच सौ पाँच रुपये, पाँच सौ पंद्रह रुपये ये जमा हो सकते हैं, पाँच रुपये के मल्टीपल में जमा किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद में मैक्सिमम डिपॉजिट कितना किया जा सकता है एक साल में PPF अकाउंट में? मैं चाहता हूँ कि मैं अपने PPF अकाउंट में दस लाख रुपए डाल दूँ इस साल, मेरे पास हैं पैसे, मैं दस लाख रुपए डालना चाहता हूँ, क्या अलाउड है? नहीं, एक साल में आप अपने खाते में PPF अकाउंट में मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए ही जमा कर सकते हैं। ध्यान देंगे फ्रेंड्स, ठीक है। एक साल में आप अपने खाते में मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए ही जमा कर सकते हैं। क्या नॉमिनेशन की फैसिलिटी अवेलेबल है? तो हाँ, नॉमिनेशन अलाउड है, किया जा सकता है, नॉमिनी आप बना सकते हैं किसी को भी, but the minor account nomination is not available. अगर किसी माइनर के लिए आपने अकाउंट खोला हुआ है, अपने बच्चे के लिए खाता खोला हुआ है, तो उसमें नॉमिनेशन की फैसिलिटी नहीं होती है। एक जो यहाँ पर सबसे खास बात होती है फ्रेंड्स, वो ध्यान रखिएगा कि साल भर में आप केवल बारह बार ही पैसे जमा कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा ये बात को, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये कि एक साल में केवल बारह बार आपको पैसा डिपॉजिट करना अलाउ होता है। अब सवाल यह है, मान लीजिए जनवरी महीने में, या मान लीजिए जो है हमारा जो फाइनेंशियल ईयर होता है वो अप्रैल से लेकर के मार्च तक होता है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए अप्रैल महीने में मैंने छः बार जमा कर दिया, फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ, ऑनलाइन जमा करना होता है, मैंने अप्रैल महीने में छः बार जमा कर दिया, तो बाकी के ग्यारह महीनों में आप छः बार और जमा कर सकते हैं। ध्यान देंगे, आप बारह, टोटल बारह बार जो है पैसे डिपॉजिट कर सकते हैं, चाहे आप पाँच पाँच सौ रुपये ही डिपॉजिट करिए, लेकिन बारह, ट्वेल्व टाइम्स ही पूरे फाइनेंशियल ईयर में जमा कर सकते हैं। तेरहवीं बार ही आपको जमा नहीं करने देगा। किसी के पास दस हज़ार रुपये हैं तो इस महीने दस हज़ार रुपये डाल दिए, अगले महीने उसका तीस हज़ार रुपये हैं, उसने तीस हज़ार रुपये डाल दिए, उसके बाद में उसके बाद ज़्यादा पैसे नहीं तो पाँच पाँच सौ रुपये डालता रहा, तो कोई दिक्कत नहीं है, इस ये कोई इशू नहीं है, कितना भी पैसा आप डालिए वो दिक्कत नहीं है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि केवल बारह बार ही, twelve times in a year allowed होता है, बारह से ज़्यादा ट्रांजेक्शनें एक साल में अलाउ नहीं होती हैं, ये बात हम ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब अगला सवाल ये है कि मान लीजिए जैसे मैंने PPF अकाउंट खोला और पंद्रह साल बीत जाते हैं और मान लीजिए पंद्रह साल में मैंने उसमें दस लाख रुपए डिपॉजिट कर दिए। अब दस लाख रुपए डिपॉजिट किए, सरकार लगभग आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रही है, तो मुझे लगभग जो है दस लाख रुपए में मेरे ख्याल से अस्सी हज़ार रुपये साल का इंटरेस्ट आ रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि ये अस्सी हज़ार रुपये अगर मुझे मिल रहे हैं तो मैं इस खाते को और आगे बढ़ाना चाहता हूँ। मैं सोचता हूँ कि पंद्रह साल बाद मैं पैसे नहीं निकालूंगा, इसको अगले दस साल पंद्रह साल और चलाना चाहता हूँ, तो क्या ये पॉसिबल है? तो बिल्कुल पॉसिबल है फ्रेंड्स। आप अपने अकाउंट को एक्सटेंशन दे सकते हैं, एक्सटेंड कर सकते हैं अनलिमिटेड टाइम्स, कितनी भी बार आप एक्सटेंड करते रहिए, पाँच साल के ब्लॉक में होता है ये। मतलब कहने का कि पंद्रह साल पूरे हो गए, अब उसके बाद में पाँच साल के लिए आप एक्सटेंड कर दीजिए, फिर आगे पाँच साल के लिए एक्सटेंड कर दीजिए, फिर आगे फिर पाँच साल के लिए कर दीजिए, फिर पाँच साल के लिए कर दीजिए, ऐसे करते रहिए जब तक आप चाहो। अनलिमिटेड टाइम्स ये किया जा सकता है, कोई लिमिटेशन नहीं कि कितनी बार। अब किस मान लीजिए पंद्रह साल के लिए खाता खुला है और अगले पचास साल तक आप इसे पाँच पाँच साल के दस ब्लॉक में बढ़ाना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अगले पचास साल तक ये बढ़ता जाएगा और आपका पैसे पे इंटरेस्ट आपको मिलता जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे कि अकाउंट जो है एक्सटेंड होता रहता है पाँच साल के ब्लॉक में, अनलिमिटेड बार ऐसा किया जा सकता है। अब एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इसकी कंपाउंडिंग फ्रिक्वेंसी क्या होती है। कंपाउंडिंग फ्रिक्वेंसी का क्या मतलब होता है फ्रेंड, ध्यान दीजिएगा, एनुअली होती है, साल भर में। मतलब कहने का ये हुआ कि मान लीजिए आपने अपने खाते में जो भी पैसा डाला पूरे साल में एक लाख रुपए अगर मान लीजिए PPF अकाउंट में डाला तो हर साल एनुअली होती है कंपाउंडिंग, मतलब हर साल में साल में एक बार आपको इंटरेस्ट मिलेगा। एक लाख रुपए पर अगर आठ परसेंट इंटरेस्ट है तो आठ हज़ार रुपये साल में एक बार आपको मिलेगा। तो कंपाउंडिंग जो होती है इंटरेस्ट की वो एनुअली होती है, ठीक है फ्रेंड, ध्यान रखेंगे। तो एक लाख रुपए आपने डिपॉजिट किया, आठ हज़ार रुपये एक साल बाद आपको मार्च के महीने में, नॉर्मली मार्च में इकतीस मार्च तक आपको इंटरेस्ट मिल जाता है। तो अब आपके खाते में एक लाख आठ हज़ार रुपये हो गए। अब मान लीजिए अगले साल फिर आपने एक लाख डिपॉजिट कर दिया तो अब आपके खाते में दो लाख आठ हज़ार रुपये हो गए। अब अगले साल इकतीस मार्च को दो लाख आठ हज़ार रुपये का आठ परसेंट इंटरेस्ट आपको मिल जाएगा। तो ये बात ध्यान रखने वाली है फ्रेंड्स कि इन, जो इंटरेस्ट की कंपाउंडिंग होती है, यानी कहने का मतलब ये हुआ कि खाते में खा, इंटरेस्ट कितनी बार आएगा, तो साल में एक बार आता है, इसीलिए कंपाउंडिंग एनुअली होती है। अब जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो उसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हर क्वार्टर बेसिस पर डिक्लेयर करती रहती है, यानी हर तीन महीने बाद सरकार डिक्लेयर करती रहती है कि PPF अकाउंट में हम आठ परसेंट इंटरेस्ट देंगे या eight point one five percent देंगे या seven point nine five percent देंगे, जो भी होगा क्वार्टरली बेसिस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये चीज़ डिसाइड डिक्लेयर करती रहती है कि हाँ भैया ये इंटरेस्ट अब आपको मिलेगा। उसके बाद इसमें सबसे जो खास फ़ायदा होता है वो ये होता है कि इसमें ये जो भी आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हो, जो भी आपको इनकम मिलती है, मतलब कहने का जो आपको इंटरेस्ट वगैरह मिलता है, जो आप पैसा इसमें से निकालोगे वो सारी चीज़ें इंटरेस्ट आपको एट्टी सी के तहत जो है टैक्स एग्जिम्टेड होती हैं, ठीक है। तो मतलब कहने का ये हुआ कि अगर मैंने इसमें डेढ़ लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए तो पहली बात ये हो गया कि एट्टी सी का फ़ायदा मुझे मिल गया, इस पर टैक्स नहीं लगेगा, डेढ़ लाख रुपए का मैं क्लेम कर सकता हूँ अपने इनकम टैक्स में। उसके बाद में मान लीजिए ऐसे करते करते आपने पंद्रह लाख रुपए जमा कर लिए अपने PPF अकाउंट में, तो जब आप विड्रॉ करोगे तो ये पंद्रह लाख रुपए पूरे के पूरे पंद्रह लाख रुपए ही आपको मिलेंगे, इसमें कोई आपको टैक्स नहीं कटता है, कोई भी टैक्स नहीं कटेगा, ना तो जो आपने इन्वेस्टमेंट किया है उस पर, ना ही जो आपने आपको इंटरेस्ट मिला है उस पर, कहीं भी कोई टैक्स नहीं कटता है। तो इसीलिए इस स्कीम का सबसे बड़ा जो बेनिफिट होता है वो यही होता है कि टैक्स फ्री होता है सब कुछ, ठीक है। अब अगर आप विड्रॉल करवाना चाहते हैं तो one withdrawal may be permitted every year after expiry of पाँच साल, ठीक है। तो खाता चला आपका पाँच साल बीतने के बाद में हर साल एक बार आप जो है विड्रॉल कर सकते हैं। फुल विड्रॉल अगर आपको करवानी है तो मेडिकल ग्राउंड पर या हायर एजुकेशन के पर्पज़ के लिए जो है फुल विड्रॉल की जा सकती है, और या तो फिर जब पंद्रह साल पूरे होंगे तब भी जो है आपको फुल विड्रॉल अलाउ हो जाता है। ठीक है, क्या लोन अवेलेबल है? तो हाँ, तीसरे फाइनेंशियल ईयर से थर्ड फाइनेंशियल ईयर ऑनवर्ड जो है आपको लोन अवेलेबल हो जाता है। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर किसी के पास PPF अकाउंट है तो तीन साल बाद ही लोन मिलेगा और पाँच साल बाद ही वो कुछ पैसे विड्रॉ कर सकता है, उसके पहले कुछ किया नहीं जा सकता है। मतलब पहले साल और दूसरे साल तीसरे साल कुछ नहीं कर सकता है। तीसरे साल जो है थर्ड फाइनेंशियल ईयर से लोन अवेलेबल होता है और पाँचवें साल से आप देखिए ना विड्रॉल अलाउ हो जाता है, पाँचवें साल से अन एक्सपायरी ऑफ फाइव ईयर, पाँच साल के बाद यानी छठवें साल से वो पैसे विड्रॉ भी कर सकता है थोड़े बहुत। ठीक है फ्रेंड, तो ये हो गया। अब PPF अकाउंट की जो सबसे बड़ी खासियत होती है मैंने आपको बता दिया कि ये टैक्स जो है नहीं पड़ता है, लेकिन इसकी एक निगेटिव पॉइंट ये होता है कि इसका जो लॉक इन पीरियड होता है वो एक तरीके से पंद्रह साल होता है। कई लोग जो है पंद्रह साल लंबा टाइम पीरियड होता है नहीं मानते हैं, तो वो भी है कि लोग नहीं ओपन करना चाहते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो अब हो गया PPF में हमने क्या क्या देखा। PUBLIC PROVIDENT FUND होता है, PPF का full form PUBLIC PROVIDENT FUND होता है। कोई भी भारतीय नागरिक खोल सकता है, है ना, रेजिडेंट इंडियन इंडियन खोल सकता है। उसके बाद में एक आदमी सिर्फ एक ही अकाउंट खोल सकता है, जॉइंट अकाउंट अलाउ नहीं होता है। पंद्रह साल के लिए ये अकाउंट खोला जा सकता है, जाता है। मिनिमम पाँच सौ रुपये का डिपॉजिट होता है, उसके बाद में पाँच रुपये के मल्टीपल में इसमें डिपॉजिट करता है। ध्यान दीजिएगा ये पाँच रुपये के मल्टीपल में होता है, सौ रुपये या पचास रुपये के नहीं होता है, पाँच रुपये। ठीक है, मैक्सिमम एक साल में आप अपने खाते में कितना डाल सकते हैं, तो डेढ़ लाख रुपये डाल सकते हैं। नॉमिनेशन अलाउ होता है, लेकिन माइनर के खाते में आप नॉमिनी नहीं बना सकते हैं। एक साल में मैक्सिमम कितनी बार अपने खाते में आप पैसा डाल सकते हैं, तो बारह बार डाल सकते हैं। अकाउंट को एक्सटेंड किया जा सकता है पंद्रह साल के बाद में पाँच पाँच साल के ब्लॉक में कितनी भी बार इसको जो है आगे बढ़ाया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, इंटरेस्ट मिलता रहेगा। कंपाउंडिंग हर साल होती है, यानी साल भर हर साल के इकतीस मार्च को आपको एक बार इंटरेस्ट मिलता है। तो इसकी जो कंपाउंडिंग होती है इंटरेस्ट की वो एनुअली होती है, और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो government of India quarterly basis पर डिक्लेयर करती रहती है। जो भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं, जो मनी आपने इन्वेस्टमेंट की है प्लस जो आपको इंटरेस्ट मिला है वो सारा का सारा, और जब आपको पैसे वापस रिपेमेंट मिलेगी तो ये सारा का सारा एट्टी सी के तहत जो है टैक्स एग्जेम्प्टेड होता है, कोई भी टैक्स आपको पे नहीं करना पड़ता है। पाँच साल की एक्सपायरी के बाद यानी छठवें साल से एक विड्रॉल अलाउ किया जा सकता है हर ईयर में। फुल विड्रॉल अलाउ किया जा सकता है अगर मेडिकल प्रॉब्लम है, किसी को बीमारी हो गई है या कोई बाहर जा कर के हायर एजुकेशन या देश में ही हायर एजुकेशन करना चाहता है तो उस केस में फुल विड्रॉल अलाउ हो सकता है। लोन थर्ड फाइनेंशियल ईयर से अवेलेबल हो जाता है, उसके पहले अवेलेबल नहीं रहता है। उसके बाद एक और बात यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने लिखी नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि मान लीजिए जो है हर साल आपको मिनिमम पाँच सौ रुपये अपने PPF अकाउंट में डालना होता है। हर साल आपको मिनिमम कितने डालने पड़ेंगे, पाँच सौ रुपये आपको जमा ही करने पड़ेंगे। यदि आप ये नहीं करते हैं तो आपके ऊपर पचास रुपये की पेनाल्टी लगती है। तो अगर मान लीजिए जो है मैंने इस साल नहीं जमा किया, अगले साल नहीं जमा किया, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मान लीजिए तीसरे साल में जमा करना चाहता हूँ तो पाँच सौ रुपये और प्लस पचास रुपये पेनाल्टी, अगले साल का भी पाँच सौ रुपये प्लस पचास रुपये पेनाल्टी, तो ये हो गया एक हज़ार, है ना, एक हज़ार ग्यारह सौ रुपये हो गए। ग्यारह सौ रुपये ये जमा करने पड़ेंगे और प्लस पाँच सौ रुपये और जमा करने पड़ेंगे तीसरे साल के, तो कुल मिलाकर के मुझे सोलह सौ रुपये जमा करना पड़ेगा, तब जा कर के मेरा अकाउंट तीसरे साल ऑपरेशनल होगा। ध्यान देंगे, मतलब पाँच सौ रुपये तो आपको हर साल का जमा ही करना है, प्लस पचास रुपये पेनाल्टी जमा करनी पड़ेगी जिस साल का आपने जमा नहीं किया है। तो अगर आप मान लीजिए चौथे साल अकाउंट ऑपरेशनल करते हैं, पहले साल नहीं किया, दूसरे साल नहीं किया, तीसरे साल नहीं किया और चौथे साल ऑपरेशनल करना चाहते हैं, तो कितने रुपए लगेंगे? तो भाई देखिए पाँच सौ और प्लस पचास, पाँच सौ रुपये तो आपको डालना ही पड़ेगा, प्लस पचास की पेनाल्टी, फिर पाँच सौ रुपये अगले साल डालिए और पचास रुपये पेनाल्टी, फिर पाँच सौ रुपये अगले साल के डालिए और पचास रुपये पेनाल्टी, तो मतलब ये हो गया आपका पंद्रह सौ, सोलह सौ पचास रुपये ये जमा करिए और प्लस पाँच सौ रुपये चौथे साल का, ये करंट ईयर चल ही रहा है तो इसमें पचास रुपये पेनाल्टी नहीं देनी है, तो सोलह सौ पचास और पाँच सौ, इक्कीस सौ पचास रुपये मिनिमम जब आप ब्रांच में जमा करेंगे तब जा कर के खाता आपका ऑपरेशनलाइज होता है। ठीक है फ्रेंड्स, I hope कि अब आपको क्लियर हो गया होगा। Thank you so much friends.